22 दिसंबर 2023 मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन तुलसी पौधे के नीचे बांध दीजिएगा। यह गुप्त चीज जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। माता लक्ष्मी जी भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आप बन जाओगे करोड़पति, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। दोस्तों, एक साल में 24 एकादशी तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे बड़ी एकादशी तिथि जो होती है वह मोक्षदा एकादशी तिथि को माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार यह एक ऐसी एकादशी तिथि होती है जो भगवान विष्णु जी को अत्यंत प्रिय है और इस दिन माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। दोस्तों, वैसे तो हर एकादशी तिथि में व्रत रखना बहुत ही शुभ माना जाता है, लेकिन मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन जो भी व्यक्ति व्रत रखता है, शास्त्रों के अनुसार उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है। उस व्यक्ति को साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान करना, दान करना बहुत ही ज्यादा पवित्र कल्याणकारी माना जाता है। इससे आपके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाते हैं और आपके जीवन की कई प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिलती है। इसीलिए मोक्षदा एकादशी तिथि का हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही ज्यादा विशेष और खास महत्व होता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया कभी भी खाली नहीं जाती है। लेकिन अगर आप मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन व्रत नहीं रख सकते हैं, विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं या दान नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस दिन आप तुलसी पौधे के नीचे सही मुहूर्त पर वह गुप्त चीज बांध देते हैं जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको एक एक करके बताने जा रहे हैं। तो इतना ही उपाय करने भर से साक्षात आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का वह वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद भगवान विष्णु जी की कृपा से आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। दूसरी तरफ माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस बार मोक्षदा एकादशी तिथि जो है वह कल 22 दिसंबर को सुबह आठ बजकर सोलह मिनट से शुरू हो जाएगी। इसका जो समापन होगा वह 23 दिसंबर को सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। इस दौरान सिर्फ और सिर्फ आपको तुलसी पौधे के नीचे वह गुप्त चीज बांधनी है जिसके बारे में भागवत गीता में लिखा हुआ है और इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको एक एक करके बताने जा रहे हैं। और दोस्तों, सिर्फ तुलसी पूजन करने से और तुलसी पौधे के नीचे गमले में वह गुप्त चीज बांधने से जिसके बारे में भागवत गीता में लिखा हुआ है, आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का तुरंत ही आशीर्वाद वरदान प्राप्त होगा, आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी।
आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नष्ट हो जाएगा और आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आप बार बार यह सोच रहे होंगे कि आखिर तुलसी पौधे के नीचे वह कौन सी गुप्त चीज बांधनी है जिससे भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिल सकता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, तुलसी पौधे की प्रत्येक पत्ते पर भगवान विष्णु जी का वास होता है। तुलसी पौधा जो होता है वह माता लक्ष्मी जी का ही स्वरूप माना जाता है। इसीलिए हमारे हिंदू भाइयों बहनों के घर पर एक तुलसी का पौधा अवश्य होता है। एक घर में अगर तुलसी का पौधा है तो उस घर में कभी भी वास्तु दोष नहीं हो सकता है। जिस घर में भी तुलसी पौधे का अच्छे से ख्याल रखा जाता है उस घर में सदैव माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की कृपा बनी रहती है। इसीलिए दोस्तों, मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन तुलसी पूजन का अपने आप में एक विशेष और खास महत्व बताया गया है। अगर आप साल की सबसे बड़ी एकादशी तिथि मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन व्रत नहीं रख सकते हैं और सिर्फ विधि विधान से तुलसी पूजन करने के बाद तंत्र शास्त्र के अनुसार तुलसी पौधे के नीचे वह गुप्त चीज बांध देते हैं जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो मान के चलिए साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद तुरंत के तुरंत आपको मिल जाएगा, जिसके बाद आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक बिना भगाए देखेगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की कृपा सदैव आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ कमेंट बॉक्स में जाइए और तुरंत लिख दीजिए जय भगवान विष्णु जी की, जय माता लक्ष्मी जी की। और अगर आप भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा या और जितने लोगों तक इस वीडियो को पहुंचा सकते हैं उतने लोगों तक पहुंचा दीजिए ताकि लोगों का भला हो सके, क्योंकि भगवत गीता में साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आप लोगों का भला करेंगे तो देवी देवताओं का आपको आशीर्वाद मिलेगा और आपके जीवन में आपका भी भला होगा। तो सबसे पहले उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है भाग्य के साथ पानी का बहाव पाए। अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके राहु केतु आपके साथ दें, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, तो बस एक छोटा सा उपाय आपको 22 दिसंबर मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन करना है। यह बहुत छोटा सा उपाय है, लेकिन इस उपाय को करने के बाद तुरंत ही आपको भगवान विष्णु जी का वह वरदान और आशीर्वाद मिलेगा।
जिसके बाद आपके नवग्रह, आपके तारे, आपके राहु, आपकी केतु, आपका भाग्य आपके साथ देना शुरू कर देंगे। आपका सौभाग्य प्रबल हो जाएगा। आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि किसी भी व्यक्ति के जीवन का राहु केतु का नियंत्रण भगवान विष्णु जी के हाथ में होता है और सिर्फ आपको यह करना है कि 22 दिसंबर मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन सुबह सोकर उठना है, अच्छी तरीके से नहा लेना है और पीले कपड़े पहने हैं, क्योंकि पीला रंग भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय होता है। अब आपको एक घी का दीपक लेना है और अपनी लंबाई के बराबर एक पीला मौली धागा लेना है। ध्यान रखिएगा, मौनी धागे दो रंग में आते हैं, एक पीला और एक लाल। आपको अपनी लंबाई के बराबर पीला मौली धागा लेना है। अब आपके घर पर जो भी तुलसी का पौधा हो वहां पर आपको जाना है। सबसे पहले घी का दीपक जलाना है। घी का दीपक अपने पूर्व दिशा में आपको जलाना है। अब यह जो पीला मौली धागा आपने लिया है, इस मौली धागे को अपने हाथ में पकड़कर तुलसी पौधे की 11 परिक्रमा आपको लगाना है। 11 नंबर भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी जी को अत्यंत प्रिय है। इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना होगा, जितनी देर भी आप परिक्रमा लगा रहे हैं उतनी देर आपको भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप करना है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर रहे हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस बीज मंत्र का जाप 11 परिक्रमा लगाते वक्त आपको लगातार करना है। परिक्रमा लगाने के बाद आपको इसी मौली धागे को तुलसी पौधा गमले के नीचे भगवान विष्णु जी को याद करते हुए बांध देना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, तुलसी पौधे के ऊपर मत बांधना, तुलसी पौधा गमले के नीचे आपको बांधना है। सिर्फ इतना उपाय आपको 22 दिसंबर मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन करना है। इतना उपाय करने भर से साक्षात तुरंत ही आपको भगवान विष्णु जी का वह वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद आपके नवग्रह की पीड़ा तुरंत खत्म हो जाएगी। आपका दुर्भाग्य आपसे दूर हो जाएगा। भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपकी नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपके राहु केतु आपका इस प्रकार से साथ देना शुरू करेंगे, जिसके बाद आप जो भी कार्य शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। परंतु कमेंट बॉक्स में जाइए और तुरंत लिख दीजिए भगवान विष्णु जी की जाए, ताकि भगवान विष्णु जी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। अगला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में इतना धन आए जिसके बाद आपको धन की कमी ना हो, आपके घर पर इतना धन हो जाए जिसके बाद आपकी आने वाली सात पीढ़ी भी पैसों पर राज करें, तो दोस्तों बस आपको मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन तुलसी पौधे के नीचे वह गुप्त चीज सही मुहूर्त पर बांधनी है, जिसके तुरंत बाद आपको तुरंत ही माता लक्ष्मी जी का भाव वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी कि धन संबंधित हर प्रकार की परेशानी से आपको तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी। यह उपाय आज भी कई करोड़पति व्यक्ति लोग हर मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन करते हैं। यह उपाय आपको 22 दिसंबर की रात्रि को करना है। आपको सिर्फ यह करना है कि सूर्यास्त के बाद आपको लाल कपड़े पहने। माता लक्ष्मी जी की पूजा में जब भी लाल रंग का कपड़ा पहना जाए या लाल रंग का इस्तेमाल किया जाए, वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। आपको आपकी लंबाई के बराबर लाल मौली धागा लेना है। आपके घर का जो भी तुलसी का पौधा है वहां पर आपको जाना है। तुलसी पौधे के सामने सबसे पहले आपको एक घी का दीपक जलाना है, जो आपने अपनी लंबाई के बराबर लाल मौली धागा लिया है। उस मौली धागे को अपने हाथ में पकड़ी और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप 11 बार आपको करना है। बीज मंत्र है और महालक्ष्मी नमः, हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, महालक्ष्मी नमः। अब इसी लाल मौली धागे को आपको तुलसी पौधे के गमले के नीचे बांध देना है और ध्यान रखिएगा, तुलसी पौधे को स्पर्श मत कीजिएगा, सिर्फ तुलसी पौधा गमले पर बांध देना है। आपको यह मौली धागा जो आपने अपनी लंबाई के बराबर लिया है, इतना उपाय आपको करना है और माता लक्ष्मी जी को याद करने के बाद अपनी दिनचर्या के काम में लग जाना है। यह उपाय अगर आपने इस एकादशी तिथि पर कर लिया तो तुरंत ही माता लक्ष्मी जी का आपको वह वरदान मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन के हर प्रकार के आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपके जीवन में धन का आगमन बहुत तेज हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। तो दोस्तों वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी भी लिख दीजिए। माता लक्ष्मी जी की जय। 22 दिसंबर 2023 मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन तुलसी पौधे के नीचे बांध दीजिएगा। यह गुप्त चीज जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी। आपको मुक्ति माता लक्ष्मी जी भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से न केवल आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बल्कि आप बन जाओगे करोड़पति, खुशियों से भर जाएगा आपका घर। दोस्तों एक साल में 24 एकादशी तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे बड़ी एकादशी तिथि जो होती है वह मोक्षदा एकादशी तिथि को माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार यह एक ऐसी एकादशी तिथि होती है जो भगवान विष्णु जी को अत्यंत प्रिय है और इस दिन माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं।
दोस्तों, वैसे तो हर एकादशी तिथि में व्रत रखना बहुत ही शुभ माना जाता है, लेकिन मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन जो भी व्यक्ति व्रत रखता है, शास्त्रों के अनुसार उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है। उस व्यक्ति को साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन पवित्र नदी में स्नान करना, दान करना बहुत ही ज्यादा पवित्र कल्याणकारी माना जाता है। इससे आपके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाते हैं और आपके जीवन की कई प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिलती है। इसीलिए मोक्षदा एकादशी तिथि का हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही ज्यादा विशेष और खास महत्व होता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया कभी भी खाली नहीं जाती है। लेकिन अगर आप मोक्षदा एकादशी तिथि के दिन व्रत नहीं रख सकते हैं, विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं या दान नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस दिन आप तुलसी पौधे के नीचे सही मुहूर्त पर वह गुप्त चीज बांध देते हैं, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको एक एक करके बताने जा रहे हैं। तो इतना ही उपाय करने भर से साक्षात आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का वह वरदान और वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद भगवान विष्णु जी की कृपा से आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। दूसरी तरफ माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस बार मोक्षदा एका।